हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब होंगे फिट एंड फाइन। मैं हूं आपकी maths teacher Aradhana from LearnoHub, एक फ्री लर्निंग platform जहां आप पढ़ सकते हैं Maths, Science, SST, वो भी बिल्कुल फ्री एट LearnoHub.com। बच्चों, आज हम और आप मिलकर करेंगे NCERT solutions for class 8 और आज का हमारा चैप्टर है chapter number 15, introduction to graphs. Finish करेंगे इसकी एक्सरसाइज 15.1 पूरी की पूरी। तो are you all ready with your notebook and pen? अगर नहीं है तो फटाफट लेकर आ जाइए और मेरे साथ साथ सॉल्व कीजिए। बच्चों, हमारी स्क्रीन पर है एक्सरसाइज 15.1 का क्वेश्चन नंबर 1। तो चलिए इसको ध्यान से पढ़ते हैं और फिर इसको सॉल्व करते हैं। अब इसमें बहुत सारे पार्ट्स दिए गए हैं, एक एक करके हम सारे पार्ट्स को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन कह रहा है the following graph shows the temperature of a patient in a hospital recorded every hour. ठीक है, यहाँ पे हमें पेशेंट के टेम्परेचर का एक ग्राफ दिया गया है, एवरी आवर रिकॉर्डेड है, ठीक है। तो ये दिया गया है। अब क्या कहा जा रहा है, पहला क्वेश्चन है what was the patient's temperature at 1 PM, यानी 1 पीएम पर टेम्परेचर क्या है पेशेंट का वो हमें बताना है। तो उसके लिए देखिए आप यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर हमें टाइम दिया गया है, ये एक्स एक्सिस कहलाता है और ये वर्टिकल लाइन जो है वाई एक्सिस कहलाती है और इस पे हमें टेम्परेचर दिया गया है, ठीक है। अब हमें देखना है 1 पीएम पे, तो ये देखिए ये लाइन ग्राफ हमें दिखा रहा है कि किस पर्टिकुलर टाइम पर क्या हमारा टेम्परेचर है बाय this डॉट्स। आप देख सकते हैं ये डॉट्स से हमें टेम्परेचर की वैल्यूज पता चल रही हैं, यानी कि हमें जाना है 1 पीएम पर, तो 1 पीएम पर हम गए, ये रहा 1 पीएम, ये वर्टिकल लाइन, और देखिए ये हॉरिजॉन्टल लाइन से कहाँ मीट हो रहा है। तो देखिए आपका अगर आप ध्यान देंगे तो जो आपका टेम्परेचर का स्केल, स्केल है उसके बीच में 1 1 का डिफरेंस है, यानी 34 से 35 1 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज हुआ, फिर 35 से 36 1 डिग्री सेंटीग्रेड इंक्रीज हुआ। तो यानी कि ये जो मिड लाइन है, अगर ये मिड लाइन आ रही है तो ये हमारा क्या दिखा रही है, हाफ ऑफ 1 डिग्री सेल्सियस, यानी कि 0.5, ठीक है। अब देखिए 1 पीएम पर अगर हमने ध्यान दिया तो ये देखिए 1 पीएम की ये हमारी गई वर्टिकल लाइन, और ये देखिए यहाँ पर ये इसके मिड पॉइंट पर आई, 36 और 37 के मिड पॉइंट पर आई। तो क्या हो गया हमारा temperature at 1 PM for the patient, ये हो गया हमारा 36.5 डिग्री सेंटीग्रेड और सेल्सियस, ठीक है। आप देखिए नेक्स्ट पार्ट पढ़ते हैं। तो नेक्स्ट पार्ट में हमसे क्या किया गया है, when was the patient temperature 38 point degree Celsius, यानी कि कब टेम्परेचर जो है वो पेशेंट का है 38.5 डिग्री। तो देख लेते हैं फटाफट, देखिए 38.5 हमारा आएगा 38 से 39 के बीच में, ठीक है। और देखिए 38.5 ये वाली लाइन जा रही है और ये यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर मीट हो रही है इस पॉइंट पे, और इस पॉइंट पर हमारा क्या है, अगर वर्टिकल लाइन से हम लोग नीचे आए तो हॉरिजॉन्टल लाइन पर हमें दिखा रहा है 12 नून, ठीक है। यानी कि 12 नून पर जो हमारा टेम्परेचर है वो है 38.5 डिग्री सेल्सियस। तो यहाँ लिख दिया 12 नून, ठीक है, अब करते हैं इसके सी पार्ट को। तो सी पार्ट में आप देखिए, सी पार्ट में हमसे क्या पूछा जा रहा है, the patient's temperature was the same 2 times during the period given. ठीक है, व्हाट वर दीज टाइम्स। ठीक है, बहुत ही आसान है। अब आप देखिए कौन से दो टाइम पर हमें सेम टेम्परेचर मिल रहा है पेशेंट का, तो वो था ये। तो ये क्या टाइम्स है, 1 एंड 2, 1 पी एम एंड 2 पी एम के जो हमारी टाइमिंग्स है उस पर हमें मिल रहा है same temperature of the patient, जो कि कितना अगर आप देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पे 36 और 37, ये लाइन मीट हो रही है, ठीक है, और ये यहाँ पर मीट हो रही है, तो ये देखिए कितना है 36.5। ठीक है, तो लिख देंगे 1 पी एम एंड 2 पी एम। ठीक है, अब करते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट को। तो नेक्स्ट पार्ट में डी में क्या कहा जा रहा है, what was the temperature at 1:30 P M. अब देखिए यहाँ पर भी ये 1 से 2 के बीच में 1 आवर का डिफरेंस है, तो ये हमारी मिडिल लाइन क्या दिखाएगी, हाफ ऑफ द 1 आवर, जो कि 30 मिनट्स है। अब देखिए what was the temperature at 1:30 P M, तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये वाली जो 1:30 पी एम वाली लाइन है इस पर हमारा जो टेम्परेचर आ रहा है वो वही आ रहा है जो 1 P M and 2 P M के बीच में था। तो 1 पी एम हमारा, अ, जो 1:30 पी एम है उस पर टेम्परेचर है हमारा 36.5। ठीक है, 36.5 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, अब पूछ रहे हैं how did you arrive at your answer, जो मैंने आपको बता दिया कि आपको देखना है अपना 1 से 2 के बीच में आपका 130 मिड लाइन में आएगा और उस पर हमारा क्या टेम्परेचर आ रहा है वो हमने देख लिया, वो एक स्ट्रेट लाइन ही है जो हमारे 1 और 2 पी एम के बीच के टेम्परेचर है उसी के बीच की। तो देखिए उस पर हमारा ये हॉरिजॉन्टल लाइन पर आ रहा है 36.5, तो यही हो गया इसका टेम्परेचर। ठीक है, आप करते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट को सॉल्व। तो नेक्स्ट पार्ट में पूछा जा रहा है During which periods did the patient's temperatures showed an upward trend, मतलब ऊपर की तरफ जा रहा है, हाई, हाई, हाई हो रहा है, तो वो हमें देखना है। तो कौन कौन से ड्यूरिंग विच टाइमिंग्स हमारा कौन कौन से टाइम पीरियड पे जो है वो अपवर्ड जा रहा है टेम्परेचर, तो आप क्लियरली देख सकते हैं 9 टू 11 के बीच में ये पूरा अपवर्ड गया है। देखिए 9 टू 11 के बीच में ये पूरा अपवर्ड गया है। ऐसे ही यहाँ पर 2 से 3, अ, जो, अ, 3 पी एम है उसके बीच में, उसके ड्यूरिंग उस पीरियड में भी हमारा अपवर्ड गया है। ठीक है, तो इसका आंसर हम लिख देंगे 9 to 11 A M, okay, 9 A M to 11 A M and 2 P M to 3 P M, 2 P M to 3 P M patient का टेम्परेचर जो है वो अपवर्ड डायरेक्शन में गया है।
ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब करते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन को। बच्चों हम आ गए अपने क्वेश्चन नंबर 2 पे। तो क्वेश्चन नंबर 2 में क्या कहा जा रहा है, the following line graph shows the yearly sales figures for a manufacturing company. ठीक है, ईयरली सेल दिखाया फॉर अ मैन्युफैक्चरिंग कंपनी। ठीक है, अब हमें बताना है what were the sales in 2002 and in 2006, यानी फर्स्ट पार्ट में हमें बताना है 2002 के लिए और सेकंड पार्ट में हमें बताना है 2006 के लिए। तो देख लेते हैं what were the sale in 2002। अगर आप देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पर एक्स एक्सिस पर हमें दिए गए हैं ईयर्स और वाई एक्सिस पर दिए गई है हमें सेल्स इन क्रोर्स। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर गए तो ये 2002 और 2002 में कितना हमारा दिखा रहा है, ये दिखा रहा है 4 करोड़। ठीक है, देखिए ये पॉइंट है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन से ये वर्टिकल लाइन मिल रही है। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा 4 करोड़। इन 2002 हमारी कितनी सेल हुई, 4 करोड़। तो जैसे what were the sales in 2002, in 2002 the sales was two four crore. ठीक है, अब करते हैं इसके नेक्स्ट को 2006। तो 2006 ये रहा। ठीक है, और देखिए इसका हमारा ये वर्टिकल लाइन हॉरिजॉन्टल लाइन से कहाँ मीट हो रही है, 8 करोड़ पे। ठीक है, तो ये देखिए ये पॉइंट पर हमें 8 करोड़ मिल रहा है। तो इन 2006 इट इज 8 करोड़। ठीक है, ये समझ में आ गया होगा। अब करते हैं अपने बी पार्ट को। What were the sales in 2003 and 2005। चलिए देख लेते हैं भाई what were the sales in 2003 and 2005। तो 2003 में देखिए ये रहा, तो ये कितना आ रहा है। अब देखिए यहाँ पर भी आपको ध्यान देने वाली बात है कि आपका जो सेल का जो स्केल है वो किस तरह का है, टू टू के डिफरेंस का है, यानी कि ये मिड लाइन है वो दिखाएगी आपकी 1 को, यानी कि 6 7 8। ठीक है, तो 6 से 8 पे गया, तो ये मिड लाइन हमें क्या दिखा रही है, 1 दिखा रही है। ठीक है, तो देखिए अब हम आ जाते हैं अपने 2003 पर। तो 2003 ये रहा, और ये देखिए यहाँ पर ये इसके मिड में आई तो क्या हो गई 6, एंड यहाँ पे प्लस मिड का पॉइंट क्या है 1, तो 1 हो गया, तो ये हो गया 6 प्लस 1 7, यानी कि 2003 में हमारी है 7 करोड़ सेल। ठीक है, आप देखते हैं इन 2005, तो 2005 ये रहा। ठीक है, और इसकी यहाँ पर देखिए तो ये कितनी आ गई 10, और यहाँ पर ये 2005, तो हमारी 2005 में कितनी सेल दिखा रही है 10 करोड़। तो इसका हो गया 2005 का आंसर 10 करोड़। ठीक है, ये क्लियर हो गया होगा। अब करते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट को। तो नेक्स्ट पार्ट में पूछा जा रहा है compute the difference between the sales in 2002 and 2006, यानी कि हमें निकालना है डिफरेंस इन कितनी सेल हमारी 2002 एंड 2006 की, इसका डिफरेंस निकालना है। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले 2002, 2002 हमारा ये रहा, कितनी सेल है हमारी 4 करोड़, तो लिख लेते हैं for the C part in 2002 sale is 4 crore.
ठीक है, अब करते हैं नेक्स्ट के लिए। तो नेक्स्ट हमारा क्या है, इन 2006। तो 2006 ये रहा। 2006 में हमारी कितनी सेल है देख लेते हैं, चलिए फटाफट। ये है 8 करोड़, देख लीजिए आप 2006 में ये रहा 8 करोड़। ठीक है, तो 8 करोड़ लिख लेते हैं 2006 की। तो इन 2006 8 करोड़। ठीक है, तो हमारा क्या आ जाएगा डिफरेंस, डिफरेंस हमें फाइंड करना है। तो डिफरेंस हो गया हमारा 8 जो ज्यादा वाली है, यानी कि 2006 में हमारी ज्यादा सेल हुई है, माइनस 4 यानी कि 4 crore. So this is the difference. Okay, this is the difference between the sales in 2002 and 2006। यानी कि अगर आप कहें तो कह सकते हैं कि 2002 से 2006 में हमारी 4 करोड़ की इंक्रीमेंट हुई सेल में। ठीक है, अब करते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट को, यानी कि डी पार्ट को। अब डी पार्ट में हमसे पूछा गया है in which year was there the greatest difference between the sales as compare to its previous year. तो आप देखेंगे अगर आपका सबसे ज़्यादा हाई राइज हुआ है सेल में तो वो हुआ है 2005 में। तो in 2005 years it is the highest, if you see it is the highest, what is that, 10 crore. ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, in which year was there the greatest difference between the sales as compared to the previous year? In 2005. In 2005 we can write there the greatest difference between the sales as compared to its previous year. क्या है देखिए, हमारी इन 2005 है 10 करोड़। ठीक है, और अगर हम देखें अपनी नेक्स्ट 2004 में तो वो है हमारी 6 करोड़। तो सबसे ज़्यादा डिफरेंस आपको किसमें दिख रहा है, 4 करोड़ का डिफरेंस है हमारा 2005 और 2004 के बीच में। ठीक है, तो हमारी इन 2004 कितनी है, इन 2004 है हमारी 6 करोड़। ठीक है, 6 करोड़ जो कि सब्ट्रैक्ट होके आ जाएगी 10 माइनस 6 4 करोड़। सो किस ईयर में, इन 2005 हम लिख देंगे in 2005 there was the greatest difference between the sales as compare to its previous year. यहाँ पर लिख देंगे सिर्फ यहाँ पर इन विच ईयर की जगह in 2005 year was the was there the greatest difference between the sales as compare to its previous year. तो मुझे पूरी उम्मीद है ये क्वेश्चन हो गया होगा आपको क्लियर। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बच्चों हम आ गए अपने क्वेश्चन नंबर 3 पर। तो क्वेश्चन नंबर 3 में क्या कह रहे हैं, for an experiment in botany two different plants, plant A and plant B were grown under similar laboratory conditions.
Their heights were measured at the end of each week for 3 weeks. At the end of each week for 3 weeks. ठीक है, the results are shown by the following graph. यहाँ पे हमें रिजल्ट दिखाया गया है जिसमें प्लांट ए और प्लांट बी की ग्रोथ हर वीक के हिसाब से दी गई है। ठीक है, अब देखिए हमें अपने क्वेश्चंस का आंसर करना है। तो क्या करना है, सबसे पहले how high was plant A after 2 weeks and after 3 weeks. तो बहुत ही आसान है, हमें प्लांट ए को देखना है। तो सबसे पहले तो समझ लीजिए कि यहाँ पर जो प्लांट ए है वो दिया गया है डॉटेड लाइन से। ठीक है, ये जो डॉटेड लाइन गई है ये है हमारा प्लांट ए, और जो नॉर्मल लाइन है उसके थ्रू गया है हमारा प्लांट बी का ग्रोथ। ठीक है, तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। अब हमें जाना है अपना किसकी पूछी जा रही है हमसे, how high was a plant A after 2 weeks and after 3 weeks, यानी कि अब हमें देखनी है अपनी dotted line for 2 weeks and for the third week. ठीक है, तो देखिए after 2 weeks what is the height of the plant A. ये देखिए यहाँ पर भी आपको स्केल बहुत इजी लग रही होगी, टू टू के डिफरेंस में दी गई है, तो मिड वाला हमारा दिखाएगा 1 1, यानी कि 4 के बाद 5 6। ठीक है, अब देखिए ये आया यहाँ पे 2, और ये देखिए सेकंड वीक के एंड में हमारे इसकी जो हाइट होगी, देखिए 6 है, ये 8 है, तो इसके बीच में ये 7 आएगा, ये आएगा। तो देखिए प्लांट ए की हाइट, तो देखिए बच्चों यहाँ पर ये है हमारा सेकंड वीक, और ये देखिए हमारी है यहाँ पर, यहाँ पर, अ, 8 टू 6 के बीच में, यानी यहाँ पे 7। तो हमारे प्लांट ए की हाइट आफ्टर सेकंड वीक होगी कितनी, 7 सेंटीमीटर। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर हो गया 7 सेंटीमीटर। ठीक है, ये एरो है। ठीक है, अब देखते हैं आफ्टर थर्ड वीक। तो थर्ड वीक हमारा क्या है, और हमें देखनी है प्लांट ए की, और प्लांट ए हमें किससे दिखाया गया है, डॉटेड लाइन से। ठीक है, तो देखिए प्लांट ए की आफ्टर थर्ड वीक, तो ये रहा, देखिए ये देखिए यहाँ से थर्ड वीक लिया और यहाँ से इसकी ये वैल्यू ली, तो देखिए बीच में आ रहा है, तो ये देखिए यहाँ पर ये आफ्टर थर्ड वीक जो उसकी हाइट है वो है 9 सेंटीमीटर। ठीक है, तो आफ्टर थर्ड वीक हो गई 9 सेंटीमीटर। चलिए बच्चों अब करते हैं इसके बी पार्ट को। तो बी पार्ट में क्या कहा जा रहा है, how high was plant B after second week and after third week. तो चलिए अब हमें देखना है अपना प्लांट बी। तो प्लांट बी हमें दिखाया गया है नॉर्मल लाइन से, ठीक है, कोई डॉटेड लाइन नहीं है, स्ट्रेट लाइन गई हुई है, तो उससे देखना है। तो प्लांट बी आप देखिए सेकेंड वीक में प्लांट बी ये वाली लाइन जा रही है, और ये भी हमारी देखिए यहाँ सेकेंड वीक है, और ये देखिए यहाँ से ये, तो हमारे प्लांट बी की हाइट भी जो है वो है आफ्टर सेकेंड वीक 7 सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये सेकेंड वीक में हो गई 7 सेंटीमीटर। ठीक है, आप करते हैं अपने सेकेंड वीक यानी कि three third week, after third week कितना हो गई है हाइट, तो वो देखनी है। तो आफ्टर थर्ड वीक के लिए देखिए ये हमारा प्लांट बी है, और इसकी देखिए यहाँ पर कहीं आ रही है डॉट, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ पर, तो इसकी कितनी हाइट दिखा रहा है देख लेते हैं जल्दी से।
ये दिखा रहा है 10 सेंटीमीटर, यानी कि प्लांट बी की आफ्टर थर्ड वीक्स हाइट हो गई, आफ्टर 3 वीक्स हाइट हो गई 10 सेंटीमीटर। ठीक है, क्लियर हो गया होगा। अब करते हैं सी पार्ट को। तो बच्चों अब करते हैं अपने सी पार्ट को। तो सी पार्ट में कितना दिया, क्या दिया गया है, how much did plant A grow during the third week. तो इसके लिए मैं क्या पता होना चाहिए, होना चाहिए, हमें पता होना चाहिए कि भाई सेकंड वीक के बाद उसकी कितनी हाइट थी और थर्ड वीक के बाद उसकी कितनी हाइट है, और उनको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि कितना प्लांट ग्रो हुआ है ड्यूरिंग द थर्ड वीक। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले लिख लेते हैं कि हमारे प्लांट ए की सेकेंड वीक में क्या हमारी हाइट है। तो सेकेंड वीक के एंड में हाइट है 7 सेंटीमीटर फॉर प्लांट ए। ठीक है, 7 सेंटीमीटर। अब इसमें से 7 सेंटीमीटर हमारी सेकेंड वीक के बाद है। ठीक है, और हमारी थर्ड वीक, थर्ड वीक भी हमारा किससे देखेंगे हम, डॉटेड लाइन से प्लांट, प्लांट ए की बात करें तो हमारी थर्ड वीक के बाद उसकी हाइट है 9 centimetre, 9 centimetre third week. ठीक है, अब how much it is grown in third week, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो 9 centimetre minus 7 centimetre equals to 2 centimetre. So the plant grew 2 centimetre during the third week. इसका आंसर हो गया ये। अब करते हैं इसके रिमेनिंग पार्ट्स को सॉल्व। बच्चों हम आ गए हैं अपने डी पार्ट पे। तो डी पार्ट में क्या कहा जा रहा है, how much did plant B grow from the end of the second week to the end of the third week. तो बहुत ही आसान है, जैसे हमने अभी प्रीवियस पार्ट किया था वैसे ही इसको करना है। हमें पता करनी है कि भाई हमारे प्लांट बी की सेकेंड वीक में क्या, सेकेंड वीक के बाद क्या हाइट रही, वो है हमारी देखिए 7 सेंटीमीटर, जो कि हमने पहले भी फाइंड की थी। ठीक है, और थर्ड वीक के बाद उसकी क्या हाइट रही है, वो है देखिए 10 सेंटीमीटर, जो कि हमने पहले भी फाइंड की थी। तो भाई कितना प्लांट बी ग्रू हुआ ड्यूरिंग द थर्ड वीक, और, और कह सकते हैं कि from the end of the second week to the end of the third week 10 minus 7। ठीक है, तो चलिए इसको लिख लेते हैं। तो क्या लिखेंगे, second week 7 centimetre and third week मतलब at the end, okay, at the end of third week ये है हमारी 10 सेंटीमीटर। तो कितना बड़ा plant from second, uh, second week end to third week end, वो हो जाएगा हमारा 10 centimetre. From bigger we will subtract the smaller, that is 7 centimetre, और ये आ जाएगा 3 सेंटीमीटर। तो इसका आंसर हो जाएगा plant grew 3 centimetre from the end of the second week to the end of the third week. कितना सेंटीमीटर ग्रू किया, 3 सेंटीमीटर। तो ये भी पार्ट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब करते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट को। अब देखिए बच्चों, ई पार्ट में during which week did plant A grow most, ठीक है। अब हमें पता करना है कि किस वीक में सबसे ज्यादा प्लांट ए ग्रो किया है। तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि सबसे ज्यादा अगर वो ग्रो किया है प्लांट ए तो वो है हमारा देखिए ये वाला, तो ये सबसे ज़्यादा ग्रो किया है सेकेंड वीक में, क्योंकि आप देखेंगे सेकेंड वीक में उसकी, मतलब फर्स्ट वीक के एंड में उसकी हाइट है देखिए 2 सेंटीमीटर और सेकेंड वीक के एंड में उसकी हाइट है 7 सेंटीमीटर। 7 माइनस 2 5 सेंटीमीटर वो ग्रो किया है from first to second week, यानी at the end of the second week he, he grew the most, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा सेकेंड वीक, ठीक है। अब पूछा जा रहा है for F part, F part में हमसे पूछा जा रहा है during which week did plant B grow least. तो बहुत ही आसान है, देखिए फर्स्ट वीक में अगर आप देखेंगे तो सबसे कम ग्रोथ हुई है प्लांट की, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा प्लांट बी के लिए आप कहेंगे कि फर्स्ट वीक में इसकी सबसे कम ग्रोथ हुई है, तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट वीक, ठीक है। आप देखते हैं नेक्स्ट पार्ट। तो नेक्स्ट पार्ट में क्या है, were the two plants of the same height during any week shown here specify. बिल्कुल अभी हमने फाइंड किया था कि हमारे सेकेंड वीक के एंड में दोनों plant A and plant B की जो है वो सेम हाइट्स हैं। वही पूछा गया है कि same height in between any week. तो देखिए at the end of second week हम लिख देंगे at the end of second week, second week both the plants have the same height. Plant A, plant A and plant B, plant B have the same height. अब इसे पूछा गया स्पेसिफाई, तो भाई दोनों ही प्लांट्स की जो ग्रोथ है वो सेम स्केल को इंडिकेट कर रही है जो कि है 7 सेंटीमीटर। तो हमारे सेकंड वीक के एंड में दोनों ही प्लांट की जो हाइट है वो है सेम। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ये हो गया होगा आपको अच्छे से क्लियर। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बच्चों हम आ गए अपने क्वेश्चन नंबर 4 पर। तो क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है, The following graph shows the temperature forecast and the actual temperature for each day of a week. ठीक है, on which days was the forecast temperature the same as the actual temperature, यानी कि कौन कौन से दिन पर हमारा actual temperature and the forecast temperature जो है वो सेम वैल्यू को दिखा रहे हैं। तो चलिए फटाफट हमारे पास ग्राफ है ही, हम देख लेते हैं। तो देखिए अगर आप देखेंगे तो आप देखेंगे तो आपका ट्यूसडे पर सेम टेम्परेचर है, ठीक है, दोनों ही पॉइंट एक जगह पे मीट हो रहे हैं, दोनों ही हमारे टेम्परेचर की लाइन एक जगह पे मीट हो रही है, तो यहाँ पर ट्यूसडे पर, ठीक है, फिर उसके बाद देखिए फ्राइडे, फ्राइडे में भी दोनों लाइन एक पॉइंट पर मीट हो रही है, ये एंड संडे। तो दीज थ्री डेज हमारा जो एक्चुअल टेम्परेचर है एंड द फोरकास्ट टेम्परेचर है, both are showing the same values, ठीक है, तो लिख देते हैं, इसका आंसर हो जाएगा Tuesday, Friday, Friday and Sunday, ठीक है, ये क्लियर हो गया होगा। अब देखते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट को, यानी कि बी पार्ट को। तो बी पार्ट में क्या कहा जा रहा है, what was the maximum forecast temperature during the week. Maximum forecast temperature, तो बहुत ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पे डॉटेड लाइन जो है वो दिखाना है फोरकास्ट टेम्परेचर को, और हमारे नॉर्मल लाइन दिखा रही है एक्चुअल टेम्परेचर को। तो हमें देखना है अपना कि क्या मैक्सिमम टेम्परेचर है, मैक्सिमम फोरकास्ट टेम्परेचर है ड्यूरिंग द वीक, ठीक है। तो देखिए सबसे हाईएस्ट यहाँ पर है संडे को, और क्या वैल्यू है इसकी, देखिए इसकी है 35 डिग्री सेल्सियस या फिर सेंटीग्रेड। तो यहाँ पर लिख देंगे the maximum forecast temperature is, maximum forecast temperature during the week is week is 35 degree Celsius. यही बताना था मैं, what was the maximum forecast temperature during the week, तो वो है हमारा 35 डिग्री सेल्सियस। अब करते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट को सॉल्व। तो बच्चों हम आ गए अपने सी पार्ट पर। तो सी पार्ट में पूछा गया है what was the minimum actual temperature during the week, यानी कि हमें मिनिमम एक्चुअल टेम्परेचर फाइंड करना है अपना ड्यूरिंग द वीक। तो एक्चुअल टेम्परेचर हमारा नॉर्मल लाइन से दिख रहा है, तो देखिए मिनिमम हमारा किस दिन दिख रहा है, इस दिन, ये देखिए, और ये हमारा क्या वैल्यू है इसकी, देखिए सबसे ज्यादा नीचे यहाँ पर ही गया है, तो ये देखिए एक्चुअल टेम्परेचर वाली लाइन को देखना है, और ये देखिए ये आ रहा है हमारा यहाँ पे 15 डिग्री सेल्सियस, तो इसका आंसर होगा 15 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। और ये हमारा किस दिन है मिनिमम, सबसे मिनिमम वैल्यू वो है हमारी थर्सडे को, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट पर। तो next Thursday and Friday both are showing the same values, और that is minimum for actual temperature, that is 15 degree Celsius, ठीक है। अब करते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट को। On which day did the actual temperature differ the most from the forecast temperature, यानी कि एक्चुअल टेम्परेचर जो है वो डिफर हो रहा है most from the forecast temperature. तो देख लेते हैं सबसे पहले। अब आप देखिए यहाँ पर आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा हमारा डिफर हो रहा है ये पॉइंट पर, यानी कि थर्सडे पर। थर्सडे पर देखिएगा आप तो एक्चुअल टेम्परेचर है 15 और हमारा जो फोरकास्ट टेम्परेचर है वो है हमारा 22.5, ठीक है। तो 22.5, 22.5, 22.5 माइनस हमारा क्या है मिनिमम 15, ठीक है, 15 डिग्री सेल्सियस। तो ये आएगा आंसर इसका 7.5 डिग्री सेल्सियस, यानी कि on which day, Thursday. Thursday को सबसे ज़्यादा डिफर हो रहा है actual temperature and the forecast temperature, ठीक है। तो हो गए होंगे ये सारे पार्ट आपको अच्छे से क्लियर। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बच्चों हम आ गए अपने क्वेश्चन नंबर 5 पर। तो क्वेश्चन नंबर 5 क्या कह रहा है, use the tables below to draw a linear graph, यानी कि हमें लाइन ग्राफ ड्रॉ करना है, ठीक है। अब ए पार्ट में क्या है, the number of days a hill side city received snow in different years, ठीक है। हमें इसका बनाना है लाइन ग्राफ। तो कैसे बनाएंगे, आप सब अपने ग्राफ शीट के बारे में अच्छे से जानते ही हैं। तो चलिए इसमें पहले एक एक्स एक्सिस बना लेते हैं। एक्स एक्सिस पर ले लेंगे ईयर्स को और वाई एक्सिस पर ले लेंगे डेज को, ठीक है। तो सबसे पहले बना लेते हैं, ये एक्स एक्सिस है, ठीक है, और यहाँ से ये इसका वाई एक्सिस है, ठीक है, ये ऊपर तक गया है, ठीक है, ये वाई एक्सिस है। अब हम क्या करेंगे, अब हमें स्केल लेनी है तो स्केल ले लेंगे। हम ले लेते हैं कि ईच 1 सेंटीमीटर जो है, ईच 1 सेंटीमीटर वो दिखा रहा है 1 डे, ठीक है। और यहाँ पर भी हम ले लेंगे टू टू के डिफरेंस पर अपनी ईयर्स, तो ठीक है। तो यहाँ से शुरू की तो सबसे पहले है हमारा 2003, तो यहाँ पे लिख दिया 2003, ठीक है। फिर 2 का डिफरेंस लिया, फिर लिख दिया 2004, और फिर हमारा 2 का डिफरेंस लिया तो लिख दिया 2005, एंड then हमारा 2006, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें देखना है 2003 में कितने डेज में स्नो हुई है, तो उसके लिए सबसे पहले हम डेज लिख लेते हैं। तो ये देखिए 1 2 1 सेंटीमीटर को हमने लिया है 1 डे, ठीक है। 3 4 5 6 7 8 9 10 11 and the last one is 12। ठीक है, अब 2003 में हमारे कितने दिन स्नो हुई है, 8 डेज, तो 2003 का ये रहा, ये, ये वाली लाइन नहीं, ठीक है, और फिर हमने देखा 8, तो 8 यहाँ पर आ रहा है, तो 2003 का 8 डेज, ठीक है, ये पॉइंट। ठीक है, अब उसके बाद 2004 में 10 डेज, तो 2004 की ये लाइन है 2004, और ये गया हमारा 10 डेज, ये पॉइंट। ठीक है, हो गया, यहाँ से 10 और यहाँ से 2004। अब 2005 में हमारे कितने हैं, 5 डेज, तो 2005 में 5, तो 5 और 2005 की ये लाइन, ठीक है, ये लाइन एंड 5 की लाइन पे पॉइंट बना दिया। ठीक है, अब उसके बाद हमारा 2006 में है 12 डेज, तो 2006 की ये लाइन और इसको लेके गए अप, और 12 डेज यानी कि लास्ट यहाँ पर 2006 का ये हो गया। अब बस इनको लाइन को ज्वाइन कर देना है, तो ये ज्वाइन की, फिर ये ज्वाइन की और फिर ये ज्वाइन की। ठीक है, तो ये बन गया हमारा graph for different years snowfall in. तो बन गया ना ये हमारा ग्राफ, पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो बच्चों आओ मैं अपने क्वेश्चन नंबर 5 के बी पार्ट में, और इसमें भी हमें क्या करना है, एक ग्राफ ड्रॉ करना है, लीनियर ग्राफ ड्रॉ करना है। और क्या दिया गया है, population in thousands of man and women in a village in different years. ठीक है, तो इसका हमें बनाना है अपना एक लीनियर ग्राफ। तो चलिए फटाफट बनाते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पर कुछ चीज़ें ऑलरेडी लिख रखी हैं, जैसे कि हमारे पास डेटा नहीं था तो हमने डेटा को लिख लिया जो जो हमें चाहिए, और फिर मैंने यहाँ पे एक्स एक्सिस पर क्या लिया है ये भी मेंशन किया है। एक्स एक्सिस पर हमने लिया है ईयर्स को और वाई एक्सिस पर हमने लिया है पॉपुलेशन को। अब मैंने यहाँ पे थोड़ी सी जिगजैग लाइन इसलिए बना दी है, इससे मतलब चल रहा है कि डेटा इज इन कंटिन्यूएशन, लेकिन हमारे पास क्योंकि लिमिटेड स्पेस है तो मैंने यहाँ से लिया है 11 से लेके डेटा। ठीक है, अब देखिए अब इसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट ईयर्स में दिखानी है मैन एंड वुमेन की पॉपुलेशन। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे ले लेते हैं हम अपना 2003, ठीक है, फिर यहाँ पे ले लेते हैं हम अपना 2004, फिर यहाँ पे हम ले लेते हैं अपना 2005, फिर 2006 एंड 2007। ठीक है, ये हमारे ईयर्स हो गए। अब इन ईयर्स में हमें सबसे पहले देखना है, अब हमें दो चीज़ें यूज़ करनी है क्योंकि दो चीज़ें दी गई हैं हमें, मैन एंड वुमेन, तो हमें दो तरह की लाइंस यूज़ करनी है। तो चलिए मैन्स हम दिखा देते हैं स्ट्रेट लाइन से, ठीक है, और डॉटेड लाइन से हम दिखा देंगे वुमेन।
ठीक है, अब देखिए हमारा 2003 में जो मैन है वो है 12, यानी कि यहाँ पर कहीं, ठीक है। स्केल हमने क्या ली है, 1 सेंटीमीटर इक्वल्स टू 1000, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो हमारे मैन हैं वो है 2003 में 12, यानी कि ये रहा 2003 और ये रहा 12, तो ये लगा दिया हमने कि पॉइंट, ठीक है। सबसे पहले हम मैन का ही ड्रॉ कर रहे हैं जो कि हमने लिया है नॉर्मल, अपनी नॉर्मल लाइन को, ठीक है। अब इसके बाद देखिए 2004 में है 12.5, यानी कि 12 कंप्लीट और उसके बाद 0.5 यानी कि 5 लाइंस, तो यानी कि 2004 में कुछ यहाँ पर पहुंचेगा 12, 12 के बाद देखिए ये 5 स्मॉल लाइंस हमें काउंट करनी है, ठीक है। तो 1 2 3 4 5 और वहाँ पर जाके हमें मार्क करना है, ठीक है। तो ये देखिए 2004 में 12.5, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट हमारा 2005 में 13, तो 2005 ये रहा और 13 ये रहा, ठीक है। तो ये देखिए ये 13 2005 में, तो यहाँ पर ये पॉइंट लगाया, ठीक है। अभी सिर्फ मैन का ही हम ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है। फिर 2006 में 13.2, यानी कि 13 कंप्लीट एंड 2 स्मॉल लाइंस, यानी कि ये 1, ठीक है। तो ये हमारा आ गया 13.2 और ये हमारा किस ईयर में है, 2006 में, ठीक है। उसके बाद हमारा 2007 में 13.5, तो ये रहा 13 और 0.5 हमारा ये लाइन है और ये 2007 आ गया, ठीक है। 2007 ये रहा ये वाली लाइन, और यहाँ पर देखेंगे तो ये देखिए 13.5, तो 0.5 का एग्जैक्ट जो हमारा ये 13 से 14 है इसके बीच की एग्जैक्ट मिडल लाइन, तो ये यहाँ कुछ इस तरह से आएगा, ठीक है। ठीक है, अब मैं यहाँ पर क्योंकि वर्टिकली ड्रॉ कर रही हूँ, एग्जैक्टली चीज़ें मैच नहीं हो रही है, लेकिन कुछ इस तरह का आपका ग्राफ जाएगा और इसको हम यहाँ पे लाइन से इस तरह से जोड़ देंगे, ठीक है। क्लियर हो गया होगा। अब करते हैं फॉर वुमेन। तो वुमेन का हमारे सबसे पहले 11.3, तो 11.3 इन 2003, तो 11 ये रहा और 0.3 लाइंस, तो 1 2 3, ठीक है, 1 2 3, यहाँ कुछ इस तरह से आएगा, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है 11.9, तो 11, 11 ये रहा और फिर उसके बाद 9 लाइंस, तो बहुत स्लाइटली डिफरेंस है, 5 6 7 8 9, यानी कि 2004 में हमारा जाएगा 11 के बाद 9 स्मॉल लाइंस को आपको काउंट, काउंट करना है, जो कि बनानी है 10 पूरी मिलके बनाती है एक स्क्वायर जो होता है 1 सेंटीमीटर का, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये आएगा 11.9 कुछ इस तरह से, तो बच्चों हम कर रहे हैं अपने वुमेन के डेटा के लिए लाइन ग्राफ ड्रॉ, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा है 11.3, तो 11 कंप्लीट एंड 3 स्मॉल लाइंस, तो 1 2 3, ठीक है, कुछ इस तरह से आएगा, ठीक है। ये यहाँ पर हमारा 11.3 का पॉइंट आया, ठीक है। अब उसके बाद हमारा क्या है नेक्स्ट 11.9, यानी 11 कंप्लीट और उसके, उसके बाद हमारी 0.9 लाइंस, तो क्या हो जाएंगी ये 2004 में 5 6 7 8 9, यानी कि कहीं यहाँ पर जाके ये मीट होगा, ठीक है, 11 और फिर उसके बाद स्मॉल 9 लाइंस, ठीक है। उसके बाद हमारा है 13, तो 13 ये रहा, तो 13 पे दोनों मीट हो गए, यानी कि इस पॉइंट पे चाहिए तो आप ऐड करते जाइए दोनों के कॉमन पॉइंट को। ये देखिए ये डॉटेड लाइन से दिखाया, ठीक है। अब उसके बाद हमारा क्या है, तो बच्चों अब थ-, 2006 में 13.6, तो 13.6 कुछ इस तरह से लेंगे हम, ये 13 और 2006 की ये लाइन है, ठीक है, ठीक है। 2006 में, 2006 में हमारा ये गया और फिर यहाँ से 13 के बाद 6 स्मॉल लाइंस, तो 1 2 3 4 5 6, यानी कि ये कहीं पर यहाँ पर आएगा, ठीक है। इसको भी हम डॉटेड लाइन से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट है, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट हमारा है 12.8, 2007 में हमारा 12.8, यानी कि ये डाउन आ रहा है, तो 12, 12 के बाद 8 स्मॉल लाइंस, ठीक है। 2007 में, 2007 में ये 12 है और 12 के बाद 8 स्मॉल लाइन, 1 2 3 4 5 6 7 8, यानी कि यहाँ कहीं आएगा और फिर इसको हम यहाँ पर इससे डॉटेड लाइन से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा मैन एंड वुमेन का graph for the given years, ठीक है। क्लियर हो गया होगा, समझ में भी आ गया होगा। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बच्चों हम आ गए अपने क्वेश्चन नंबर 6 पर। तो क्वेश्चन नंबर 6 क्या कह रहा है, a courier person cycles from a town to a neighbouring sub, sub urban area to deliver a parcel to a merchant. His distance from the town at different time is shown by the following graph, ठीक है। ये आप ग्राफ देख ही सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद क्या पूछा जा रहा है, ए पार्ट में हमसे पूछा जा रहा है what is the scale taken for the time axis. तो ये है हमारा टाइम एक्सिस और आप देखेंगे कि एट ए एम और नाइन ए एम के बीच में हमारी कितनी यूनिट्स आ रही हैं, 1 2 3 4, तो यानी कि 4 यूनिट्स या 4 सेंटीमीटर ले रहे हैं हम अपने 1 आवर के लिए। तो यही स्केल दी गई है, लिख सकते हैं यहाँ पे 4 यूनिट, तो यहाँ का आंसर हो जाएगा 4 यूनिट equals to 1 hour, या लिख सकते हैं 4 सेंटीमीटर भी, 4 सेंटीमीटर इक्वल्स टू 1 आवर। ठीक है, क्लियरली दिख गया होगा आपको यहाँ पर। ठीक है, तो क्या स्केल दी गई है टाइम एक्सिस पे? टाइम एक्सिस पर हमारी स्केल दी गई है, अ, 4 यूनिट या 4 सेंटीमीटर इक्वल्स टू 1 आवर। ठीक है, अब देखिए how much time did the person take for the travel. बहुत ही आसान है, देखिए वो अपने न-, जो उसका डेस्टिनेशन है उस पर पहुँच गया। यहाँ पर कितने टाइम पे पहुँचा है देखिए, यहाँ से देख लीजिए, तो यहाँ पे ये, ये यहाँ से यहाँ पे पहुँचा है, यानी ये मिड पॉइंट है। ठीक है, आप देख लीजिए यहाँ से यहाँ तक 1 आवर, 2 आवर, 3 आवर और ये मिड का, मिड का यानी कि हाफ एन आवर। तो कितना टाइम लिया उसने, 3 आवर्स 30 मिनट्स। ठीक है, ठीक है, क्लियर हो गया होगा। अब करते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट को सॉल्व। अब देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर 6 में how far is the place of the merchant from the town. तो देखिए बहुत ही आसान है, डिस्टेंस वाली साइड को देखना है। तो देखिए डिस्टेंस वाली साइड एट मैक्स आई है हमारी 22 किलोमीटर। तो क्या हो जाएगा इसका answer, merchant from the town is two twenty two kilometre. तो इसका आंसर हो गया 22 kilometre. Okay, how far is the place of the merchant from the town, it is 22 kilometre far. ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट वन पे। Did the person stop on his way, explain. तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो ग्राफ है ना, ये बिल्कुल हमारा एक स्ट्रेट लाइन आ रहा है, इसमें कोई भी, अ, डाउन या अप वाली लाइन नहीं आ रही है। तो ये हमारा क्या टाइमिंग है, यहाँ से 10 से लेके और ये देखिए यहाँ तक 10:30 तक, 10:30 तक ये जो है उसने अपना स्टॉप किया जर्नी। तो इसका आंसर हो जाएगा did the person stop on his way, explain, yes, 10 to 10:30 it stopped, he stopped, he stopped. Explain why, because if we see the graph, हम जब ग्राफ को देखते हैं तो दिख रहा है हमें कि उसका जो 10 से 10:30 तक का जो टाइम है, it is just showing the single line, no upward direction, no downward direction, any kind of movement. तो दिस शोज दैट कि it stopped for 10 to 10:30 A M, कोई डिस्टेंस उसने कवर नहीं की है 10 से 10:30 के बीच में। ठीक है, अब देखिए during which period did he ride fastest, तो ही रोड, हम लिखेंगे ही रोड फास्टेस्ट, देख लीजिए ही rode fastest between 8 to 9, क्योंकि आप 8 टू 9 में देखेंगे तो उसने 10 किलोमीटर कवर किया है। ठीक है, तो इसका मतलब ही rode fastest between 8 to 9।
ठीक है, तो बहुत ही इजी क्वेश्चन था, फटाफट हम लोगों ने इसके सारे पार्ट सॉल्व कर लिए। आप चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बच्चों हम आ गए अपने क्वेश्चन नंबर 7 पे। तो क्वेश्चन नंबर 7 क्या कह रहा है, can there be a time temperature graph as follows, justify your answer. अब फर्स्ट वाला अगर आप देखेंगे तो आपका टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है और आपका टाइम भी इंक्रीज हो रहा है, तो it is a time, it is a time temperature graph where the time is increasing and the temperature is increasing. ठीक है, सेकंड वन पे आ जाइए। सेकंड वन में आप अगर देखेंगे तो टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है, ठीक है, और टाइम जो है वो इंक्रीज हो रहा है। ठीक है, तो इसका यह it is also time temperature graph where the time is increasing but the temperature is decreasing. ठीक है, अब आ जाते हैं अपने इसके थर्ड पार्ट पर। तो थर्ड पार्ट में आप देखेंगे तो ये कांस्टेंट लाइन सी दिखाई दे रही है आपको बिल्कुल, ठीक है, ये लाइन। तो इसका क्या होगा, इसका मतलब ये है कि आपका टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है एट कांस्टेंट टाइम, जो कि बेसिकली रियल लाइफ में पॉसिबल नहीं है। तो it is not a time temperature graph as the temperature is increasing on constant at constant time which is not possible. ठीक है, अब आ जाते हैं फोर्थ वन पे। तो फोर्थ वन का आप देखेंगे तो फोर्थ वन का ये देखिए इस तरह से जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए टेम्परेचर इज कांस्टेंट है but the time is increasing है, तो it is a time temperature graph where the temperature is constant but the time is increasing. तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वाला पार्ट भी आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो बच्चों आज हम और आपने मिलकर फिनिश किया चैप्टर नंबर 15 introduction to graphs की एक्सरसाइज 15.1 को पूरा का पूरा। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब मेरे साथ इसको अच्छे से समझ रहे थे और सॉल्व कर रहे थे। मैं जल्द मिलूंगी आपसे नेक्स्ट क्लास में, और आप सभी जानते हैं LearnoHub फ्री है बट बेस्ट है। Thank you.